So hello guys, welcome back to another most important video on JR Talks. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता चल ही गया होगा कि कुछ ही दिनों पहले मैंने एक interview session बनाया था, यानी कि हमने interview session की शुरुआत कर दी है एंड प्रदीप भैया के साथ एक interview session हमने ऑलरेडी कर लिया, जो कि आपने देख लिया होगा एंड उम्मीद करता हूँ कि आपको वो जो वीडियो था काफ़ी पसंद आया होगा। तो आज एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट interview session हम लेकर आ गए हैं और आज का ये जो interview session है उस टॉपिक का जो नाम होने वाला है वो है दोस्तों an interview with Mumbai University topper है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ मिस्टर राहुल गिरी की, जो कि मुंबई यूनिवर्सिटी के टॉपर है एंड मेरे बहुत ही अच्छे फ्रेंड है। और मज़े की बात यह है ना दोस्तों कि ये जो राहुल गिरी है वो जो प्रदीप गिरी आपने देखा था इनकी, इसके पहले जो वीडियो देखा था आपने interview का, ये उनके छोटे भाई है। यानी कि एक कोइंसिडेंस बोल सकते हो कि एक ही फैमिली में दो दो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड लोग एक साथ प्रेजेंट है एंड दोनों के साथ मैं बहुत ही अच्छे से इंटरेक्ट कर पाया, ये मेरे लिए भी एक बहुत प्लस पॉइंट है। तो सबसे पहले Rahul Giri sir, thank you so much and ये मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगता है। तो आपको हमारे इस जे आर टॉक के प्लेटफॉर्म पे आपको कैसा लग रहा है प्लीज़ बताओ।
सबसे पहले मैं राहुल सर को बहुत ही thanks बोलना चाहता हूँ कि उन्होंने इस प्लेटफॉर्म पे मुझे इस काबिल समझा। और मैं राहुल सर को ये भी thanks बोलना चाहता हूँ कि मैं लगातार देख रहा हूँ कि राहुल, मैं सर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एक्चुअली हम फ्रेंड बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, हम क्लासमेट हैं, हम लोग साथ में रहे हैं, ऑलरेडी सर भी टॉपर हैं, हम एक ही क्लास में रहे हैं। तो पर मैं सर यहाँ पे बोल रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ही प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है और लगातार जो कोविड के समय में सर ने जो मेहनत की और इतना अच्छा जे आर jrtutorials का जो चैनल है और उसके बाद भी उन्होंने जे आर टॉक की आप आगे और कैसे अपने आप को मोटिवेट रखो, तो इनकी जो मेहनत है लगातार, इसके लिए मैं बहुत ही इनको सैल्यूट करना चाहता हूँ और दिल से thanks बोलना चाहता हूँ जो उन्होंने मुझे इस काबिल इस प्लेटफॉर्म पे समझा।
Thank you so much Rahul sir for your kind words. And basically मज़े की बात यही है, यहाँ पे दोनों राहुल सर ही है <laughs> ठीक है, तो आप कंफ्यूज मत हो जाना कि कौन से राहुल सर है, इज़ राहुल गिरी एंड मुझे तो आप जानते ही हो Rahul Jaiswal. तो देखो, आज का जो interview हम ले रहे हैं इसका एक मेन कारण ये है दोस्तों, टाइटल आपने देख लिया होगा, थंबनेल देख लिया होगा कि टॉपिक का जो नाम है वो है interview with Mumbai University topper. ये मैं क्यों ले रहा हूँ इनके साथ interview? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होता है कि दोस्तों आप हमारे jrtutorials प्लेटफॉर्म से आप हमारे साथ जुड़े हुए हो, यानी कि जो सबसे ज़्यादा जो मेन इंटेंशन या फिर जो मेन फोकस होता है हमारा वो होता है आप लोग को टॉपर बनाना, यानी कि आप एक तरीके से क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना और अपनी लाइफ में आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते रहना। इसलिए हम यहाँ पे interview राहुल सर के साथ ले रहे हैं क्योंकि जो एक्सपीरियंस इन्होंने अपने जो लाइफ में लिया है और किस प्रकार इन्होंने जो मेहनत किया है, स्ट्रगल किया है और टॉपर बन के उभरे हैं, वो जर्नी इनसे बेटर शायद कोई नहीं और बता पाएगा। तो इसीलिए आज हमारे साथ राहुल सर है। तो राहुल सर, आज शायद आपसे बहुत सारे सवाल पूछ सकता हूँ मैं, तो क्या आप इसके लिए रेडी हो?
ज़रूर सर, मैं रेडी हूँ, आप पूछ सकते हो मुझसे जो भी क्वेश्चन आपको पूछना है, मैं रेडी हूँ उसके लिए।
तो बेसिकली सबसे पहले हम बोलते हैं ना कि खुद की तारीफ़ खुद करना, तो सबसे पहले वो देखो अचीवमेंट इतना सारा है ना कि मैं अगर बताऊंगा तो मैं शायद भूल जाऊंगा। तो there are so many achievement जो राहुल सर ने अपने लाइफ में यहाँ तक पहुँचने के बाद, और एज हम लोग का सेम ही है, हम लोग सेम क्लास में थे, इंजीनियरिंग हमने साथ में कंप्लीट किया है, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, लेकिन जर्नी बहुत बड़ी रही है और स्टार्टिंग से क्या-क्या इन्होंने अचीव किया है ये अपने मुंह से खुद ही बताएंगे, तो आप ध्यान से सुनना, शायद आप लोग को बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेगा ये चीज़।
तो सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ, वैसे तो सर ने जैसे बोला कि किसी भी अगर पर्सन, कोई भी अगर सक्सेसफुल पर्सन है तो उसके लाइफ में बहुत सारे अचीवमेंट भी होते हैं और बहुत सारे प्रॉब्लम भी उसे फेस करना पड़ता है। तो मेरे लाइफ में स्पेशली अचीवमेंट में क्या है कि मैं हमेशा मेरे जब स्कूल में मैं ऑलरेडी बेस्ट स्टूडेंट का अवार्ड मुझे मिला हुआ है, मैंने हर साल मतलब एकेडमिक मेरा मेंटेन रखा है। Then उसके बाद मैंने कॉलेज भी बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस मेंटेन किया, मैं स्कूल कॉलेज का टॉपर रहा। Then इसके बाद मैंने ग्रेजुएशन में भी सबसे मेन होता है कि बहुत सारे लोग स्कूल में टॉप करने के बाद उस जर्नी को एंड अच्छे से नहीं कर पाते। मैंने अपने इस जर्नी को अपने ग्रेजुएशन में कि मतलब मेरे मन में हमेशा था कि मुझे हमेशा कंसिस्टेंसी अपने अंदर लेकर आनी है। कंसिस्टेंसी एक सक्सेस में सबसे बड़ा रोल होता है कि अगर आपने एक एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्मेंस ला दिया, फिर उसके बाद ऐसा रहा कि दूसरे एग्ज़ाम में आप डाउन हो गए, वैसा नहीं होना चाहिए। तो आपने अगर मोटो रखा है तो आपको एंड तक उसी सक्सेस के साथ चलना चाहिए। तो जिसके साथ मैंने एट लास्ट जो मेरा सबसे अच्छा अचीवमेंट रहा, जिसके ऊपर interview हो रहा है कि मैंने यूनिवर्सिटी में टॉप किया, और उसमें आपके राहुल सर जो हैं उनका भी बहुत बड़ा रोल रहा, क्योंकि ये सब मेरे बहुत ही अच्छे फ्रेंड है और हम साथ में ही स्टडी करते थे। ऐसा कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा लक होता है और थोड़ी सी मेहनत होती है, बस मार्क्स में थोड़ा ऊपर नीचे कोई हो जाता है, पर सर ऑलरेडी सर भी टॉपर ही है।
ओके, तो thank you so much for considering me topper. मतलब एक मज़े की बात और बताना चाहूँगा कि जैसे मैंने स्टार्ट में इंट्रोड्यूस करवाया तो मैंने बोला था he is Mumbai University topper, तो ये हमारे कॉलेज के फर्स्ट रैंकर है और मुंबई यूनिवर्सिटी में सेकंड रैंकर है, और उसी कॉलेज में जो हमारा ऑटोमोबाइल डिपार्टमेंट था तो ये फर्स्ट रैंकर थे और मैं सेकंड रैंकर था। ठीक है, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा हमने जर्नी एक तरीके से शेयर भी किया है, and first and second ranker दोनों ही राहुल राहुल थे, तो हमारे सर लोग भी अक्सर मतलब हमेशा याद रखते हैं हम लोग और आज भी याद करते हैं बेसिकली अगर बात किया जाए। चलो वो सब बातें तो हम बाद में करेंगे, लेकिन सवालों का सिलसिला जारी रहना चाहिए। तो राहुल सर, आपसे आज का जो दूसरा सवाल है वो ये है कि आपने अपनी जर्नी की जो शुरुआत बहुत अच्छे तरीके से की, लेकिन ये जो जर्नी आपकी थी इसमें क्या-क्या डिफ़िकल्टीज़ का अपना सा-, आपने सामना किया, या फिर ऐसा क्या स्ट्रगल जो आप हमेशा बोलते हो या फिर हमने जो देखा है आपका भी, तो वो जो स्ट्रगल था उसके बारे में थोड़ा सा बताओ, ताकि अगर कोई ऐसे स्टूडेंट है हमारे जो लिटरली अपने लाइफ में स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन स्ट्रगल करने के बाद जो रियल जो बेनिफिट मिलता है, बाद में जो सक्सेस मिलता है, वो कैसे मिल सकता है और क्या चीज़ है वो आप थोड़ा सा हमें बताओ।
मैं अपनी जर्नी की अगर मैं शुरुआत करना चाहूँ तो बहुत ही लंबा होगा, क्योंकि ये interview session है, तो मैं कुछ चीज़ें उसके अंदर की जो सबसे इम्पोर्टेंट वो मैं बताना चाहता हूँ। अ, मैंने आ, मेरा जो रिजल्ट है वो यूनिक रिजल्ट इसलिए क्योंकि मैंने इसके साथ अपने रिजल्ट के साथ मैंने अपने एकेडमी के साथ मैंने बहुत कुछ अदर भी मैंने किया, जिससे मेरा जो लाइफ है बहुत ही अच्छा सेटल होते गया। बहुत सारे टॉपर्स ऐसे हैं कि वो जस्ट स्टडी करते हैं और बहुत सारी चीज़ों को साइड में रखते हैं, पर मैंने साथ में मैं दो तीन चीज़ करते गया, जिससे क्या हुआ कि एट लास्ट जब मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ तो मेरे हाथ में सब मेरे जितने ड्रीम्स है सब कुछ कंप्लीट होते गया। जब मैं अराउंड 2006 में आ, मैं uh, 2006 25 नवंबर को मैंने क्लासेस स्टार्ट किया, एक छोटे से घर से ही स्टार्ट किया और मैं बहुत ही गरीब फैमिली से था। मतलब कि पहले मेरे लाइफ में सब कुछ अच्छा चल रहा था, बीच में पप्पा का थोड़ा प्रॉब्लम हुआ, then थोड़ा लाइफ में प्रॉब्लम आने लगे। तो वहाँ पे ऑलरेडी आपने interview कुछ दिन पहले देखा होगा प्रदीप सर का। तो प्रदीप सर का मैं छोटा भाई हूँ। प्रदीप सर उस टाइम एट में थे, तो हमने एक छोटा सा घर पे ट्यूशन टाइप में स्टार्ट किया और धीरे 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 मेहनत करते हुए। और एक और चीज़ की बहुत सारे लोग, जैसे कि अगर समझो आपके घर पे कुछ प्रॉब्लम है, आप पापा के साथ किसी दुकान पे बैठते हो या कुछ एक्स्ट्रा टाइम देते हो, तो आप क्या रीज़न देते हो कि सर आ, कैसा है टीचर कि मैं मेरे घर पे ऐसा प्रॉब्लम था इसकी वजह से मैं टाइम नहीं दे पाया, ये नहीं कर पाया। उसके बावजूद भी मैंने हमेशा हर एक यूनिट टेस्ट में मैं हमेशा अपने स्कूल पे टॉप करते गया। मतलब मैं इतना देर क्लासेस लेता था, then उसके बाद भी मैं कंटिन्यू जो रिजल्ट है मेरा, जो एकेडमिक रिजल्ट है उसको भी मैं टॉप पे मेंटेन रखते गया। यही मेरे एक रिजल्ट में एक यूनिकनेस था। Then उसके बाद धीरे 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 जो आ, मैंने क्लासेस के फील्ड में भी बहुत ही मेहनत करते गया, मेहनत करते गया, अराउंड उसमें भी बहुत ही अच्छा नाम किया। और जैसे ही मैं फाइनल ईयर में पहुंचा तो उसके पहले ही मेरे बहुत सारे, मैं पहले बहुत ही छोटे से रूम में रहता था, उसके पहले ही मैंने अपने थ्री बी एच के फ्लैट, मेरी जो आ, मतलब ख्वाहिश थी, जो कार थी वो, और मेरे जो बंगलो थे, मैंने बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि यहाँ पे बोलना ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती, पर एक आपको मोटिवेशन मिल सकता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि उसके पहले मैंने अपने बंगलो और बाद में कार और मैंने बहुत सारी चीज़ें यहाँ के लोगों को पता है कि मैंने ले लिया था अपने मेहनत से, और साथ में मैं पढ़ भी रहा था। और उस पढ़ने के साथ बहुत सारे लोग रहते हैं कि जब ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें अच्छी होती है तो स्टडी पे ध्यान नहीं देते, पर मैं साथ में स्टडी पे भी फोकस करते गया। और रात को जैसे कि मैं 10 बजे तक सब कुछ पढ़ा के सब कुछ मैं जब फ्री होता था, then 10 के बाद मैं अपने स्टडी को कंटिन्यू करता था, और कंटिन्यू करने के बाद जब तक मुझसे होता था, और सुबह फिर से मुझे क्लासेस लेने होते थे। तो अगर आप लाइफ में अगर दो चीज़ें अगर एक साथ कर रहे हो, अगर आपका फोकस बहुत ही अगर उन चीज़ों के अकॉर्डिंग बहुत ही पैरेलली आप अच्छे से फोकस कर रहे हो, तो डेफिनेटली आप अपने गोल को अचीव कर लोगे।
Okay. तो बहुत ही ज़्यादा मतलब जर्नी हमने सुना, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल भी किया है, लेकिन स्ट्रगल करने के बाद अगर कोई इंसान देखो कॉन्स्टेंटली अगर वो स्ट्रगल करता है एंड उसके ऊपर हार्डवर्क करता है ना और थोड़ा सा पेशेंस बना के रखता है ना, तो एक दिन ज़रूर से वो सक्सेसफुल बनता है। And Pradeep Rahul sir is the best example for that. तो बेसिकली और भी सवाल आपसे मुझे पूछने हैं कि चलो आपने अपनी जर्नी के बारे में मुझे बता दिया, लेकिन एक सवाल जो शायद बच्चे लोग भी सोचेंगे और आपसे पूछना ये चाहेंगे कि आप मुंबई यूनिवर्सिटी के टॉपर बने और आपने बोला कि आप टेंथ के भी टॉपर रहे हो, ट्वेल्थ के भी टॉपर रहे हो, इंजीनियरिंग के भी टॉपर रहे हो, वो भी मुंबई यूनिवर्सिटी में टॉप करना मतलब it is not everyone's cup of tea, मतलब सब लोग नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो बहुत ही ज़्यादा दिमाग की ज़रूरत पड़ती है। तो आपसे सवाल ये है कि आपने अपने माइंड को किस प्रकार ट्रेन किया ताकि आप इस मुकाम को हासिल कर पाए?
ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा है ये क्वेश्चन। देखो, जब मैं जब मेरे एकेडमी में था, मैं एकेडमी से ही मैं ये एग्जांपल को बताना चाहता हूँ, क्योंकि आप सभी बच्चे अराउंड टेंथ और ट्वेल्थ मोस्टली मैं चैनल पे देखता हूँ तो टेंथ के बच्चे बहुत हैं। जब मैं टेंथ में था तो मैं नाइन्थ, जब मैं नाइन्थ में था मोस्टली, तभी मेरे, मैं ऑलरेडी अपने क्लास का टॉपर था, तो मेरे मन में एक, एक ऐसा फ्रेम बन जा रहा था कि जब मैं नाइन्थ में हमारे स्कूल में 15 अगस्त को प्राइज़ मिलता है टेंथ वालों को, तो मेरे स्कूल में इसी 15 अगस्त को प्राइज़ मिलता था, उस दिन टेंथ वाले आते थे और हमारे स्कूल में हर एक सब्जेक्ट का भी प्राइज़ मिलता था, जैसे कि हिस्ट्री हो गया, हिंदी हो गया, मराठी हो गया, हर एक सब्जेक्ट का। तो जब हम लाइन में हम नीचे बैठते थे और हम क्लैपिंग करते थे तो हमें भी ऐसा लगता था कि यार दो तीन सब्जेक्ट में हमें भी हाईएस्ट मार्क्स स्कोर करना है तो मैं भी स्टेज पे जाऊंगा। ऑलरेडी मैं नाइन्थ में था तो मैं स्टेज पे जाता था, बट उतना जैसा जो टेंथ में जो एक इमेज आपको मिलता है, एक जो खुशी मिलती है, वो नाइन्थ में नहीं रहती। तो फिर टेंथ में जैसे ही हम स्टेज पे जाते थे तो बहुत ही अच्छा लगता था, मतलब जो दूसरे लोग जाते थे, तो वही एक मोटो था। तो वही मोटो को मैं लेके चल रहा था कि मुझे भी नेक्स्ट ईयर कम से कम एक दो सब्जेक्ट में तो हाईएस्ट लेकर आना ही। ऑलरेडी मैं टॉपर हूँ, पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने जब मेरा रिजल्ट आया, जब 15 अगस्त की जो मेरी जर्नी थी, मैंने मेरे छः के छः सब्जेक्ट में हाईएस्ट स्कोर किया था। मतलब एक भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं था कि जिसके अंदर आज भी कैश प्राइस मेरे पास रखे हुए हैं। अभी मैं यहाँ interview ऑफिस से कर रहा हूँ, नहीं तो अभी रहता तो मैं आपको दिखाता, उससे भी आपको बहुत ही मोटिवेशन मिलेगा। जितने भी, जैसे कि Hindi subject, Marathi subject, English, SST, overall जितने भी सब्जेक्ट थे, आप देखोगे कि किसी किसी टॉपर के एक आध सब्जेक्ट बहुत ही कम हो जाते, पर मैंने ओवरऑल हर एक सब्जेक्ट में टॉप किया था और उसके बाद मैंने फर्स्ट रैंक लाया था। तो वो एक मोटो था मेरे अंदर। जब मैं ग्रेजुएशन में गया तो मेरे अंदर एक मोटो था कि ऑलरेडी यार मैं तो फर्स्ट रैंक लेकर ही आ रहा हूँ हमेशा। मैंने हर एक एकेडमिक ईयर में फर्स्ट रैंक लेकर आया था। टोटल हमारे पास एट सेमेस्टर होते हैं डिग्री के अंदर। तो फिर मैंने सोचा कि कुछ ऐसा रिजल्ट लेकर आओ कि जो रिजल्ट हमेशा हमारा रहे, क्योंकि आप एकेडमी में अगर फर्स्ट लेकर आते हो तो एकेडमी जैसे एंड होती है तो आपकी बातें ख़त्म हो जाती है। तो मैंने सोचा कि ऐसा मैं कौन सा रिजल्ट लेकर आऊँ कि जो हमेशा के लिए, अगर मैं रहूँ या ना रहूँ पर कॉलेज में हमेशा मेरा नाम रहे या यूनिवर्सिटी में मेरा नाम रहे। तो फिर उसके लिए मैं, मेरे मन में वो था, उसके अकॉर्डिंग मैं मेहनत करता था कि मेरा जो पेपर है मैं ऐसा कैसे पेपर लिखूँ कि सबसे अलग हो, क्योंकि पढ़ते तो सब वही हैं, पर मेरे लिखने के तरीके में मैं ऐसा कैसे लिखूँ कि जो सबसे मेरा अलग हो। बस आप लिखने पे थोड़ा ध्यान दो, पढ़ोगे वही बुक से सबको पढ़ना है, बस आप पढ़ रहे हो तो उसमें लिखोगे कैसे कि हमें क्या लिखना है, कैसे क्या लिखना है, वो आपको ज़्यादा ध्यान देना है। देन उसके अकॉर्डिंग मेरा वही मोटो था।
डिग्री में मैं जैसे एंटर हुआ तो वैसे ही मेरा फर्स्ट सेमेस्टर से ही मेरा एक मोटो था और एंड तक आते आते उस चीज़ को मैंने हासिल कर ही लिया।
ओके, तो फाइनली आपने देखा कि कैसा इन्होंने स्ट्रगल किया एंड बाकी जो चीज़ें आपके साथ शेयर की। तो जैसा कि आपको राहुल सर ने बता दिया होगा, लेकिन एक और सवाल है, और जैसा कि आप जानते हो कि आज मैं यहाँ पे बैठा हूँ सवाल पूछने के लिए ही, तो सवाल एक और है कि बच्चे आपके जर्नी से इंस्पायर तो हो गए होंगे और आपका जो तरीका था, अपने माइंड को आपने जिस हिसाब से ट्रेन किया, खासकर आपके जो वर्ड्स थे कि मुझे स्टेज पे जाके वो अवार्ड लेना है और ये चीज़ आपको मोटिवेट किया, इसीलिए शायद आप लाइक टॉपर बनने के लिए सोचा होगा, क्योंकि यूजुअली लोगों के मन में ये नहीं आता कि मुझे टॉपर बनना है। लोग ये सोचते हैं ज़्यादातर कि यार चलो पासिंग मार्क्स आ गए बस हो गया मेरे लिए। लेकिन देखो आज हमारे जो वीडियो बनाने का जो मकसद है वो मैं ये इसलिए बना रहा हूँ कि मैं चाहता हूँ कि यार आप लोग में से बहुत सारे स्टूडेंट टॉपर बनो, और अगर आप टॉपर नहीं बन सकते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन टॉपर बनने की जो मेंटालिटी होती है ना वो रखो अपने पास, क्योंकि अगर आपके पास ये चीज़ है तो डेफिनेटली आप अपने लाइफ में कुछ ना कुछ अच्छा अचीव करके दिखाओगे, और ये राहुल सर उसके बेस्ट एग्जाम्पल है, ठीक है। टॉपर भी है और अपने लाइफ में सक्सेसफुल भी होके दिखाए, तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो राहुल सर आपने बच्चों को ये तो बता दिया कि इंस्पिरेशन लेना है, अपने माइंड को ट्रेन करना है उस हिसाब से कि सो that आगे बढ़ जाओ, लेकिन एक सवाल शायद बच्चे लोग भी पूछेंगे कि जैसे कि मैं हमेशा मेरे चैनल पे बताता रहता हूँ टाइम टेबल का चीज़, लेकिन टाइम टेबल तो मैंने अपना बता दिया क्योंकि मैं भी एक सेकंड टॉपर हूँ तो मैंने भी अपना बता दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि Mumbai University Topper अगर खुद बताए कि आप लोग और क्या अच्छे तरीके से टाइम टेबल बना सकते हो, एक दिन का जो शेड्यूल होता है एक नॉर्मल तरीके से, मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की डिमांड नहीं कर रहा हूँ, एक नॉर्मल तरीके से राहुल सर आप बता दो कि बच्चे लोग आ, कौन से टाइम पे क्या कर सकते हैं और कौन से टाइम पे पढ़ सकते हैं और कौन सा टाइम उनके लिए बेस्ट रहेगा पढ़ाई करने के लिए, ताकि वो अच्छे से पढ़ाई करके टॉपर बन सके।
मोस्टली अगर हम देखें तो टाइम टेबल जो है हर एक क्लास का अलग अलग रहता है कि अगर आप ग्रेजुएशन में जा रहे हो तो ग्रेजुएशन में अगर कुछ बच्चे होंगे जो ग्रेजुएशन का देख रहे होंगे, ग्रेजुएशन में आपको प्रैक्टिस पे ज़्यादा ध्यान देना रहता है, वहाँ पे लर्निंग वर्क पे ज़्यादा फोकस नहीं करना रहता। लर्निंग वर्क के सब्जेक्ट तो हम आराम से कवर कर लेते हैं, वो एक दो दिन में ही ख़त्म हो जाते हैं।
कर सकते हैं।
अब टेंथ में थोड़ा सा अलग होता है, टेंथ और नाइन्थ और सेवन्थ और एट्थ के बच्चों को लर्निंग वर्क पे थोड़ा फोकस करना रहता है, बट अभी जो सिलेबस है उसमें लर्निंग वर्क का पार्ट भी ज़्यादा नहीं है। अभी बस आपको एस एस टी लर्न करना है और साइंस में कुछ चीज़ें लर्न करनी है और बाकी आपको हिंदी प्रैक्टिस करना है, मराठी प्रैक्टिस करना है। हाँ, उसमें है कि जो कविता है उसके जो भावार्थ है वो सब पढ़ना रहेगा और इंग्लिश में थोड़ा बहुत है और बाद में फिर मैथ्स में प्रैक्टिस है। तो अभी हमारे मेरे टाइम पे हमारे टाइम पे लर्निंग वर्क ज़्यादा रहता था, तो मैं मेरा उस टाइम का शेड्यूल कैसा था, मैं रोज़ एक लेसन लर्न करता था। अराउंड मैंने टेंथ में अप्रैल मंथ में मैंने पढ़ाई स्टार्ट किया था और मई मंथ में मैंने मेरा सिलेबस का सेवेंटी परसेंट सिलेबस लर्न करके ख़त्म कर दिया था। और मैं लर्न जो करता था मेरे टेक्स्ट बुक से स्टार्टिंग से लेके एंड टेक्स्ट बुक का पूरा पार्ट मैं लर्न करता था। इवन पूरा डाइजेस्ट के क्वेश्चन आंसर जो रहते थे वो भी मैं पूरा ख़त्म कर लेता था, डायग्राम प्रैक्टिस करता था, क्योंकि मेरा मोटो था कि मुझे कहीं पे भी एक भी पॉइंट में कम नहीं होना है। पर अभी इतना आपको करने की ज़रूरत नहीं है।
आप जो आपको सर कराते जा रहे हैं, सर के हिसाब से सर ने ऑलरेडी सब कुछ आपको, आपके लिए कर दिया है, तो आप एक अपना टाइम टेबल खुद के हिसाब से रखो। हो सकता है कि आप में से कोई मेरी तरह कुछ एक्स्ट्रा काम भी करते होंगे तो आपको टाइम नहीं मिल रहा होगा, बट हमेशा अपने जर्नी में एक चीज़ हमेशा रखना कि एक घंटा आपको अलजेब्रा प्रैक्टिस करना है और एक घंटा, मैं टेंथ वालों की बात कर रहा हूँ, नाइन्थ में भी तो सेम है और इलेवन ट्वेल्थ में भी हो तो सेम मैथ्स प्रैक्टिस पे आपको एक एक घंटे का टाइम देना है। देन उसके बाद कंपोजिशन प्रैक्टिस पे अगर आपको बहुत ही अच्छा मार्क्स स्कोर करना है, अगर आपने सोचा है कि ये अप टू टेंथ वालों के लिए कि अगर बहुत ही अच्छा फोकस करना है तो आप कंपोजिशन के तीन बुक ले लो, एक हिंदी कंपोजिशन, एक मराठी और एक इंग्लिश। बस उसमें रीड करो, क्योंकि हमारे जो बात करने का लैंग्वेज होता है और हमारे जो लिखने का लैंग्वेज होता है उसमें बहुत ही फ़र्क होता है। तो अगर आप कंपोजिशन बस रीड कर रहे हो ना, जैसे उसमें एक आध लाइन आपको बहुत ही अच्छा मिल गया, जैसे कि मेरा अभी एक लाइन मैंने हमेशा रीड किया, मैं हमेशा लिखता हूँ nothing great can become unless you work for it, तो ये सब मैं किसी में मेंशन कर देता हूँ। तो ऐसे बहुत ही अच्छे अच्छे लाइन हैं, दो, दोहे हैं, अगर आपने अपने आंसर में लिखा तो आपके जो, जो आपका जो आंसर सीट है वो लोगों से यूनिक रहेगा। और बाकी ज्योग्राफी में आप कुछ मैप टाइप में कुछ कर सकते हो, तो वही कि आपको अपने टाइम टेबल कभी किसी से टाइम टेबल आप बस मैं बता सकता हूँ, सर भी आपको बता सकते हैं, पर टाइम टेबल आपके हिसाब से आपको डिज़ाइन करना है कि आप लेट, मैंने सर का एक वीडियो देखा, सर ने बहुत ही अच्छा एक्सप्लेन किया कि आप अगर लेट नाइट आप स्टडी कर रहे हो, मैं लेट नाइट स्टडी करता था कि और एग्जाम टाइम पे मैं मॉर्निंग में उठता था, और जनरली मैं दो दो बजे तीन तीन बजे तक, लास्ट में कभी कभी चार चार बजे तक बैठता था, पर आप इतना मत बैठो क्योंकि मेरा टाइम मुझे कम मिलता था इसलिए मुझे बैठना पड़ता था। तो, तो भी आप अगर लेट नाइट तक स्टडी करते हो तो मॉर्निंग में आप नहीं कर पा रहे हो तो लेट नाइट तक करो, जैसे सर ने उस वीडियो में बताया। अगर आप मॉर्निंग में उठ के करना चाहते हो तो मॉर्निंग में करो, दोनों चीज़ें अच्छी है। ऐसा नहीं कि जो सुबह उठ के नहीं पढ़ता, मैं मैं जनरली मैं रेगुलर सुबह नहीं उठता था, एग्जाम टाइम पे मॉर्निंग में पढ़ता था, मैं लेट नाइट तक ही करता था, कभी तीन बजे तक करता था, कभी दो बजे तक करता था, कभी फोर थर्टी तक भी मैं जाता था और दो घंटे सो के मैं स्कूल जाता था, क्योंकि मेरे लाइफ में स्ट्रगल बहुत थे, मुझे पढ़ाना भी पड़ता था और साथ में उसके बाद मुझे पढ़ना पड़ता था। तो टाइम टेबल ओवरऑल कंक्लूजन ये है कि टाइम टेबल आप अपने हिसाब से डिज़ाइन करो, बस रेगुलर आप सब्जेक्ट को फोकस करते जाओ।
ओके, तो बेसिक कंक्लूजन यहाँ से यही निकलता है कि अगर आप कोई भी तरीका अपनाते हो, यानी कि टाइम टेबल तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हमारे चैनल के ऊपर टाइम टेबल रिलेटेड, तो अगर आपको अच्छा लगता है तो वो आप फॉलो कर सकते हो या फिर खुद का बना सकते हो। और सर ने जैसा अलग अलग सब्जेक्ट्स के बारे में बोला, कंपोजिशन के बारे में बताया, ज्योग्राफी के बारे में बताया, जैसे मैप्स आप प्रैक्टिस कर सकते हो, और ये सब चीज़ें मैं वीडियोज़ बनाता हूँ जब jrtutorials पे, तो वो टाइम पर भी आपको मैं बहुत सारी चीज़ बोलता हूँ। तो वो सब चीज़ अगर आप प्रॉपर तरीके से फॉलो अगर करते हो और एक कंसिस्टेंसी मेंटेन कर लेते हो और अपना एक टाइम जो आपको कंफर्टेबल जहाँ पे भी होता है, चाहे वो रात हो चाहे वो दिन हो, अगर आप मेंटेन कर लेते हो तो डेफिनेटली आपको सक्सेस हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि ये जवाब से आप सेटिस्फाइड हो गए होंगे और आप अपना टाइम टेबल भी बना लोगे इस प्रकार से और आप अच्छे से मेहनत करके टॉपर जरूर से बनोगे।
तो सर एक और आपसे सवाल ये है, क्योंकि नॉर्मल तौर पे स्टूडेंट्स जो होते हैं, अब देखा जाए चलो एक क्लास में सौ स्टूडेंट है, अब सौ स्टूडेंट एक क्लास में होता है, लेकिन कोई टॉपर जो होता है ना वो उसमें से सिर्फ एक ही होता है। <laughs> तो ऐसा क्या आपने अलग किया कि आप वो सौ लोग से अलग हो पाए और आप टॉपर बन पाए? तो थोड़ा सा उसके बारे में आप बता सकते हो कि ऐसा क्या अलग चीज़ हमें करना पड़ेगा या फिर आपने क्या अलग किया कि आप टॉपर बन पाए।
देखो, टॉपर अगर आपको बनना है तो सबसे मेन है कि फोकस, एम के अकॉर्डिंग आपका फोकस हमेशा रहना चाहिए। जैसे कि अगर आप रात को भी सो रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि मॉर्निंग में मुझे क्या पढ़ना है और उसके बाद अच्छा क्या हो सकता है मेरे लाइफ में, क्या क्या चेंजेस हो सकता है वो भी आपको पता होना चाहिए। कि अगर आपने जैसे कि आप टेंथ के लेवल पे हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि मैं अगर मैंने रैंक अच्छा लाया तो मेरे पेरेंट्स को कितनी खुशी होगी। मोस्टली टेंथ का जो रिजल्ट है वो एक फेमस होने के लिए रहता है और ट्वेल्थ की रिजल्ट जो है आपकी लाइफ को सेट करता है। ये दो चीज़ें हमेशा रहती है। तो एक तो सबसे पहले आपका एम होना चाहिए। दूसरी चीज़ कि आप जो पढ़ रहे हो, बहुत सारे लोग रहते हैं कि lesson number first second third पढ़ लेते हैं, फोर्थ जो है अगर समझो सपोज चार लेसन एग्जाम में आने वाले हैं, तीन तो बहुत जी जान से पढ़ते हैं, चौथा वाला थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं, पर अगर आप अगर टॉपर हो तो आपको सब कुछ पढ़ना पड़ेगा। तो सब कुछ पढ़ के एटलीस्ट मैं अगर समझो मुझे ट्वेंटी लेसन भी अगर एग्जाम में आ रहे हैं तो ट्वेंटी वाला अगर मेरा पढ़ के नहीं हुआ तो मैं थोड़ा सा उसको देख लेता था कि क्या है। अगर मैंने नाइनटीन लेसन तक एटलीस्ट पढ़ा है तो ट्वेंटी वाले में थोड़ा बहुत मैं लिख सकता हूँ। तो आपको कोई भी चीज़ स्किप नहीं करना है। और दूसरा कि आपको लिखने के बारे में पता होना चाहिए कि अगर आप सेम टू सेम पूरा का पूरा लिखोगे तो भी नहीं, डायग्राम आपके क्वेश्चन में बहुत अच्छे होने चाहिए। जैसे कि आप अगर साइंस में हो, साइंस में अगर आपने स्कोरिंग अच्छा किया है, आ, करना चाहते हो सॉरी, तो आप क्या करो, डायग्राम पे ज़्यादा फोकस करो। डायग्राम की मैं अपने आंसर में कैसे डायग्राम करूँ, जैसे कि हिस्ट्री का आंसर है, जैसे हिस्ट्री में अलग अलग टाइप्स है, हिस्ट्री में डायग्राम है ही नहीं, पर मैं हमेशा फोकस करता हूँ कि हिस्ट्री में आप फ्लो चार्ट बनाओ। फ्लो चार्ट आप बना सकते हो। जैसे कि कुछ एग्जाम्पल है कि अगर समझो थ्री टाइप्स में डिवाइड है तो उसको फ्लो चार्ट में आप दिखा सकते हो, टी डायग्राम में आप उसे दिखा सकते हो, जिससे क्या हो जाएगा आपका आंसर दूसरे से अलग हो जाएगा। जैसे ज्योग्राफी की बात है, मेरे मुझे अभी भी याद है कि टेंथ में मुझे मिल्क से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आया था और मेरे वो शॉर्ट नोट में क्वेश्चन था और यहाँ पे ब्रीफ में क्वेश्चन आ गया बोर्ड एग्जाम में चार मार्क्स के लिए। तो मैंने क्या किया पता है, स्टेंसिल मैं लेके गया था और मोस्टली मेरे सेंटर पे कोई स्टेंसिल लिया नहीं था, और मैंने उसमें मिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट में सबसे पहले मैंने दिखा दिया, मैप्स में शायद यूपी को दिखा दिया उस टाइम पे जो भी था, और फिर then Maharashtra ऐसा कुछ मैंने दिखा दिया, जिससे अब एग्जामिनर जब पेपर चेक करेगा कोई रीड नहीं करता, वो जब देखेगा देखेगा मेरा आंसर जो है वो सबसे अलग है, इसमें राइटिंग तुम्हारा कैसा भी है बस साफ सुथरा लिखो। तो जिससे क्या होगा कि आप कौन सा भी एग्जाम दे रहे हो उसके अकॉर्डिंग आप उस एग्जाम में अच्छे मार्क्स ला सकते हो।
ओके, सो ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जो एक टॉपर बनने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि देखो नॉर्मली जैसा मैंने आपको स्टार्ट में बोला कि हर क्लास में हंड्रेड स्टूडेंट्स होते हैं, लेकिन जो हंड्रेड स्टूडेंट्स होते हैं उसमें नाइन्टी नाइन जो स्टूडेंट्स होते हैं ना वो ऑलमोस्ट थोड़ा बहुत सेम काम करते हैं, लेकिन जो एक जो स्टूडेंट होता है ना वो एक काम ऐसा अलग करता है तभी वो टॉपर बन पाता है। जैसे कि सर ने बोला कि ज़रूरत पड़ने पे आपको फ्लो चार्ट्स बनाना पड़ेगा, आपको अपने आंसर शीट को इस प्रकार रिप्रेजेंट करना पड़ेगा कि जब भी वो जो चेक करने वाला है वो जब देखेगा, जब वो रीड कर रहा है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा तो रीड नहीं करता, जैसे सर ने बोला कि कोई भी जो टीचर होता है या फिर जो चेक करने वाला होता है वो हंड्रेड परसेंट पेपर को कभी रीड नहीं करता, ये एक फैक्ट है, ठीक है, नाइन्टी परसेंट कर सकता है। तो अगर आपका पेपर सबसे पहली बात तो दिखने में बहुत अच्छा दिख रहा है और उसमें कुछ आपने फ्लो चार्ट्स ऐड किए हैं, डायग्राम्स ऐड किए हैं और एक प्रॉपर बुलेट पॉइंट्स के थ्रू प्रॉपर तरीके से लिखा है, लेंथी नहीं होना चाहिए वो चीज़, और अपने थॉट्स को भी रिप्रेजेंट अगर आपने किया है तो डेफिनेटली आपको वो बहुत ही अच्छा मार्क्स देगा और यही चीज़ आपको एक अलग पर्सन बनाएगा।
सर एक और पॉइंट, हाँ एक और पॉइंट मुझे याद आ गया कि मोस्टली हमेशा बच्चे पूछते हैं, बच्चे हमेशा सर के चैनल पर भी कमेंट्स कर रहे थे कि सर लैंग्वेजेस में हम क्या करें, लैंग्वेजेस में हमारे बहुत मार्क्स जाते हैं। तो मेरा जो लैंग्वेजेस में अब तक का जो टारगेट रहा है, और मेरे अगर लैंग्वेजेस के मार्क्स देखोगे तो बहुत अच्छे हैं। अगर मैंने जब टेंथ में मुझे 94% था तो उस टाइम पे मेरे लैंग्वेजेस के मार्क्स भी बहुत अच्छे थे। आपको तीन सब्जेक्ट तो बहुत ही अच्छा करना है, एक भी मार्क्स नहीं जाना चाहिए, और बाकी लैंग्वेजेस में तो मार्क्स जाएंगे, फिर भी आप कोशिश करोगे तो 94, 95 तक आ जाओगे। अब तो उस टाइम पे मैंने 94% लाया था, अब तो आराम से 98, 99% तक लोग स्कोर करते हैं। तो आपको जैसे जो आपके कंपोजिशन है, जैसे हिंदी है, हिंदी में आपका जैसा लास्ट का जो कंपोजिशन राइटिंग है, तो आपको पता होना चाहिए कि हिंदी में कंपोजिशन राइटिंग में आपको या तो पर्यावरण से रिलेटेड आ सकता है, या तो आपको पता होगा कि महंगाई से रिलेटेड आ सकता है, या तो भ्रष्टाचार से रिलेटेड आ सकता है। ऐसे 10-12 टॉपिक हैं सर लास्ट में आपको देते हैं, तो वो आपको 12 टॉपिक से रिलेटेड एक एक आपको ऐसे कुछ अच्छे स्टेटमेंट तैयार कर लेने हैं, जिससे कि आप अपने राइटिंग स्किल को स्टार्ट करोगे। हो सकता है कि उसका आप यूज कहीं पे भी करो, वृत्तांत लेखन में करो, कहीं पे भी करो, तो आप ऐसे 10-12 टॉपिक से रिलेटेड अगर आप पढ़ के जाते हो तो आपको राइटिंग स्किल मोस्टली कोई पढ़ता नहीं है। आप राइटिंग स्किल याद मत करो, बस उसके जो मेन जैसे कि कुछ अच्छे स्टेटमेंट है वो आप याद कर लो, वहाँ पर आप जैसी करनी वैसी भरनी, तो वैसे आप अगर आंसर लिखना स्टार्ट करोगे तो वो देखते ही एग्जामिनर जब पेपर जब चेक करेंगे तो वो देखते ही खुश हो जाएंगे कि हाँ इस बंदे ने बहुत अच्छा लिखा होगा, तो आपको मार्क्स बहुत अच्छा आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको लैंग्वेजेस में थोड़ा स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा।
सो, इतना तो आपको क्लियर हो गया होगा कि नॉर्मली जो बाकी के लेक्चर्स है, बाकी के जो सब्जेक्ट्स है, उसमें आप अपना तरीके से मेहनत कर सकते हो, लेकिन लैंग्वेजेस में बहुत सारे लोगों के मार्क्स कट हो जाते हैं जैसा सर ने बोला, तो इसमें आपको इस स्ट्रैटेजी को फॉलो करना होगा या फिर आप कर सकते हो, तो डेफिनेटली आपको हेल्प हो जाएगा। और एक बार आपने अच्छे मार्क्स इन सब्जेक्ट में अगर स्कोर कर लिए, बाकी में तो आपके अच्छे आ जाएंगे, और इसी के साथ आप क्या कर सकते हो, बहुत ही अच्छे मार्क्स और बहुत ही अच्छे परसेंटेज स्कोर कर सकते हो और टॉपर बन सकते हो, ठीक है। तो फाइनली इस सवाल जवाब के सेशन को हम लास्ट क्वेश्चन की तरफ लेके आएंगे। तो आज का आखिरी सवाल ये होगा, बाकी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आज का ऑफिशियली आखिरी सवाल ये है कि हर बच्चा बनना चाहता है टॉपर, लेकिन वो बन नहीं पाता है, क्योंकि उसके पीछे का रीज़न ये है, मुझे लगता है कि उनके लाइफ में बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस होते हैं। अब डिस्ट्रैक्शंस का मीनिंग तो आपको पता है, इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ है, how to overcome distractions. तो वो जो मेरा तरीका था, मैंने बताया कि आप कैसे डिस्ट्रैक्शंस को दूर कर सकते हो, लेकिन नॉर्मल तौर पे अगर मैं डिस्ट्रैक्शन, ये जो वर्ड है, इसको अगर मैं डिफाइन करूँ तो वो ये होता है कि आज के डेट में बहुत सारे लोग गेम्स खेलना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, ऑनलाइन गेम्स बहुत सारे आ गए हैं, वो पसंद करते हैं। अगेन मैं बोलूँगा, नहीं तो फिर आप लोग कॉमेंट करोगे कि सर गेम के खिलाफ है, मैं कोई गेम के खिलाफ नहीं है, एक पर्टिकुलर शेड्यूल बनाना पड़ेगा आपको गेम खेलने के लिए। लेकिन वो डिस्ट्रैक्शन सिर्फ गेम की बात नहीं कर रहा हूँ, ऐसे सो मेनी डिस्ट्रैक्शंस होते हैं हमारी लाइफ में, तो उसको कैसे दूर किया जाए।
और डिस्ट्रैक्शन से दूर अगर आप कर लोगे तो डेफिनेटली आप अपने लाइफ में आगे बढ़ पाओगे। तो वो क्या तरीका सर ने अपनाया था अपने लाइफ में, क्योंकि डिस्ट्रैक्शन हर किसी को होता है, तो सर ने क्या तरीका अपनाया डिस्ट्रैक्शन को दूर करने के लिए और आपके लिए वो क्या बोलना चाहेंगे, सर से सुनते हैं हम लोग।
ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जनरली हमेशा मुझसे पूछा जाता है। इस क्वेश्चन पे इसका अगर मैं बोलना चाहूँ तो इसके ऊपर सबसे ज़्यादा कंट्रोल आपके ऊपर होना चाहिए। सेल्फ कंट्रोल जो अगर आपके ऊपर है तो आप ये सब चीज़ों से बाहर निकल सकते हो। और अगर आपने जैसे कि अब मेरा, अगर मैं मेरा एग्जांपल लूँ तो मैं मॉर्निंग में जब से उठता हूँ, रात के सोते सोते मुझे दो तीन बज जाते हैं, फिर मुझे सुबह छः बजे उठना है, फिर से अपने रूटीन को पूरा फॉलो करना है। अगर आप बिजी रहोगे तो ये सब चीज़ें नहीं आएगी। अगर आप बिजी नहीं रहोगे, हाँ, अगर आपने कभी भी जैसे कि अगर उसमें गेम्स का आप एग्जांपल लोगे, जैसे डिस्ट्रैक्शन में हम बहुत सारी चीज़ें ले सकते हैं, पर अगर मैं नॉर्मली अगर गेम्स की बात करूँ तो गेम्स की अगर आप गेम्स अगर एक बार अगर आपने <laughs> डाउनलोड कर लिया और आपने लेवल वन कंप्लीट किया तो वो कंटिन्यूस फिर आपके वो मैं भी अगर करूँगा तो मुझे भी अच्छा लगने लगता है। मैं भी अगर मेरे मोबाइल फ़ोन में अगर अभी भी देखोगे तो गेम्स नहीं है, पर अगर कभी जैसे कि मैं कोविड के टाइम पे कभी फ्री था तो मैंने डाउनलोड क्रिकेट का गेम मैं भी बहुत खेलता था, एक दिन डाउनलोड कर लिया, फिर मुझे ऐसा लगने लगा यार थोड़ा टाइम पास हो रहा है, तो मैं तुरंत उसको अनइंस्टॉल कर दिया। तो वैसे ही तुम्हें करना है कि अगर तुम्हारे अंदर ऐसे डिस्ट्रैक्शन अगर हो रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए यार वहाँ से मुझे लॉस हो रहा है, यहाँ से ऐसे। वैसे बहुत सारी चीज़ें हैं कि कब कौन से टाइम पे कौन सी चीज़ें सही है। अगर आप अपने आप को बिजी रखते हो, अच्छे लोगों से मिलते हो, जैसे कि सर के लेक्चर्स को देखते हो, उस टाइम पे सर के लेक्चर्स को देखो, उसी में बहुत मज़ा आएगा। मैं तो हमेशा वही करता हूँ, एक मस्त आप कॉफ़ी चाय जो भी है मस्त ले लो, एकदम मस्त अपने बुक्स रख लो। अभी मैं देखता हूँ कि बहुत सारे बच्चे सर के वीडियोस को इंस्टाग्राम पे आ, वो स्टेटस पे अपलोड करते हैं। बहुत अच्छी बात है कि मतलब आप आप अपने डिस्ट्रैक्शन को कम कर रहे हो, आप अच्छी चीज़ों को का यूज कर रहे हो कि मतलब लोगों को बता रहे हो कि देखो मैं इस टाइम पे स्टडी कर रहा हूँ। कुछ लोग, एक मैंने देखा था कि I think sir रात को तीन बजे तक वो वीडियो देख रहे थे, तो मतलब बहुत बड़ी बात है कि अराउंड मैं भी उस टाइम पे जागा ही रहता हूँ, तो मुझे पता है कि अगर वैसे अगर बच्चे कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है। बट इसमें भी एक और है कि बहुत सारे लोग मेहनत नहीं करते, बस सोचते हैं कि मुझे बहुत कुछ चाहिए। तो प्लीज़ बस आपको ये डिस्ट्रैक्शन का कोई भी, आप किसके पास भी जाओ तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, आपके ऊपर खुद ही है। अगर आपको अपने एम को पाना है, हाँ, जिस दिन जैसे कि अगर समझो मेरे एग्जाम्स ख़त्म हो जाते हैं, मैं बहुत आराम करता हूँ, बहुत आराम से सोता हूँ, आराम से लेट उठता हूँ, जितने बजे मुझे लेट लेट उठना है तब मैं उठता हूँ। ऐसा नहीं कि मैं हमें फिर से दूसरे दिन दूसरा स्टडी, मैं आराम से थोड़ा रेस्ट करके फिर मैं अपना दूसरा एम स्टार्ट स्टार्ट करता हूँ। तो ये भी रहना चाहिए कि अगर आपके जैसे एग्जाम्स खत्म हो जाए, ऐसा नहीं कि दूसरे दिन ही चालू हो जाओ कि कौन सा बुक है कहाँ पे आएगा, थोड़ा आराम कर लो, फिर एकदम जोश के साथ फिर से स्टार्ट कर दो।
सो गाइस फाइनली आपने वर्ड सुन लिए और इससे एक चीज़ ये पता चला कि अगर आप हार्ड वर्क करते हो और अपना एक गोल को सेट कर लेते हो ना, तो यार कोई भी ताकत आपको उसको अचीव करने से नहीं रोक सकती और आपके जो डिस्ट्रैक्शंस होंगे वो ऑटोमेटिकली चले जाएंगे। यानी कि आप अपने लाइफ में अगर बिजी हो, अपने गोल के लिए मेहनत कर रहे हो, तो डिस्ट्रैक्शंस का नामो निशान हट जाएगा और यही मैसेज सर ने भी दिया, ठीक है। तो thank you so much sir आज के इस interview session के लिए। बहुत ही अच्छा लगा आपसे, बहुत अच्छे तरीके से बात करके, बहुत सारे क्वेश्चंस हमने आपसे पूछे और आपने बहुत अच्छे तरीके से उसका रिप्लाई किया। तो फाइनली आपसे विदा करेंगे, लेकिन जाते जाते हमारे स्टूडेंट्स जो जे आर के फैमिली जो है इस वक्त यहाँ पे जो आप लोग को देख रही है इस वक्त, तो प्लीज़ आप उनको क्या मैसेज पहुंचाना चाहोगे अपनी तरफ से, प्लीज़ एक बार अपने वर्ड्स दो मिनट में बोल सकते हो।
बस मैं यही करना चाहता हूँ कि सर अगर आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, अगर इतना आपके लिए वीडियो देने के बाद भी अगर उन्होंने जे आर टॉक करके दूसरा चैनल रखा है जहाँ पे आपको मोटिवेट कर रहे हैं, तो प्लीज़ मोटिवेट हो जाओ। और सर जितना मेहनत कर रहे हैं उसका थोड़ा भी अगर आप मेहनत करोगे तो लाइफ में ज़रूर सक्सेसफुल हो जाओगे। और सर के मेहनत को दिखाने की कोशिश करो। Thank you.
तो thank you so much Rahul sir for your kind words. तो दोस्तों
Thank you, thank you sir आपको भी कि आपने <laughs> इतना टाइम दिया, और thank you so much आपको।
प्लेजर is all mine. तो thank you so much once again and बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों आज का इस interview session में, और उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा मजा आया होगा। और बहुत सारे जो सवाल जो हमने आज पूछे हैं सर से, उसके जो जवाब सर ने दिए हैं ना, बहुत ही मोटिवेशन, बहुत ही इंस्पिरेशनल था।